म्यामार के समंदर में चीन की सब्मरीन दिखी है मलाखा स्ट्रेट में 20 दिसंबर को एक चीनी सब्मरीन दिखी है म्यामार की तरफ जाता हुआ दिखा है जाती दिखी है चीन की सब्मरीन सब्मरीन पर चीन का जंडा भी लगा हुआ दिखा है चीनी सम्मरीन म्यामार नेवी को सौपे जाने के आसार है योगेश सर आपके पास आऊंगा देखें बार बार मुझे से गलत नाम निकल रहा है योगेश सर ये चीन का जो ये म्यामार के साथ कनेक्शन है स्पेशली जब से वहाँ पर आर्मी रूल आया है जब से वहाँ कूप हुआ है सर आपको क्या लगता है कि ये भारत का एक और पड़ोसी जो चीन के साथ ज़्यादा जाता दिखाई दे रहा है और इस सम्मरीन के उपर आप क्या कहेंगे चीन जो है वो म्यामा की जो मिलिटरी हकूमत है उसके साथ वो हमेशा सिंप्थेटिक रहा है और उसकी कोशिक ये नहीं है कि उसके साथ जो भी सरकार म्यामा में साशन में हो चाहे वो मिलिटरी की हो या किसी और की हो वो हर सरकार से अपने रिष्टे जो है मजबूत रखना चाहता है क्योंकि ब्यादमा की एक बड़ी इंपॉर्ट्मेंट उसकी स्टेटिक सिक्निफिकेंस है वर्सिस इंडिया और उसके अलावा जो और्टिनिटिव ओयल पाइपलाइन वो ब्यादमा के थून लानी की कोशिश कर रहे हैं ब्यादमा चाहिना बॉर्डर्स पर दी काफी एक्टिविटीज चल रही है तो सर अगर देखे हमारी सरकार ने लुक एस्ट पॉलिसी का भी तो एक अनौन्समें किया था कि हम अपने जो पूर्वी जो हमारे देश हैं उनके साथ हम अच्छे संबंद रखेंगे कि आपको लगता है कि वह लुक के इस एशिया जो पॉलिसी थी उसमें म्यामार को अब हमें यहाँ पर exclude करना चाहिए क्योंकि म्यामार से हमारे वह संबंद है कैसे देखिया हम उसको मैं आपसे यहाँ पर एक nutshell में जानना चाहता हूँ कि मयामार के इस नए कू के बाद वहाँ नए administration के बाद चीन के ज़्यादा नस्दीक संबंद देखते हैं भारत के संबंद वैसे ही हैं उन पर कोई असर नहीं पड़ा है इसमें यह इदर और और वाली situation नहीं है इसमें तुम्हें यह है कि हर मुल्क जो है अपने अपने इंट्रेस्ट को एड़ास और प्रोटेट करना चाहता है चीन कर रहा है तो हम भी कर रहा है अभी हमने अपने विदेश सचिफ को फॉर्ट सेक्टरी को ब्यानबा भेजा था हम भी थोड़ा अपने रिष्टे जो है उनके साथ मजबूत मना आ रहे हैं तो इसमें जो है जो भी एक emerging situation है उसको हमें handle करना पड़ता है उसमें अभी दराज होकर नहीं बैठ सकते कि वह यह चीन के साथ यह कर रहे है तो हम उनके साथ बात की करेंगे इसको ऐसे नहीं देखा रहा सकता बिलकुल बिलकुल चीन कोशिश कर रहा है हम भी कोशिश कर रहे हैं कि अपने रिष्टे मजबूत करने के लिए और वो हमारी बात सुनते हैं ऐसी बात नहीं है बत्तब व्यादमा इंडिया बॉर्डर्स पर जो है उन्होंने हमारी बदद की है लेकिन यह है कि ब्यादमा की अपनी अलग पॉलिटेक्स है वहां की जो हुपर्वत है अपने बात सुनते हैं